दोस्तों अगर आप लोग भी YouTube, Facebook and Instagram पर दूसरों की वीडियोस कॉपी करके अपलोड करते हो और अगर आप लोगों को भी Copyright का डर है, क्योंकि जब हम दूसरों के वीडियोस कॉपी करके अपने यूट्यूब चैनल या फिर Facebook पेज पर अपलोड करते हैं तो 100% हमको Copyright मिलता है। कभी-कभी ऐसा होता है कोई हमें Copyright ना दे, लेकिन बहुत सारे वीडियोस पर हमें Copyright मिल जाता है, तो इससे हमारी जो सारी मेहनत है वो बर्बाद हो जाती है। तो अगर आप लोग भी Copyright से बचना चाहते हो तो इस वीडियो को आप लोग complete step by step end तक जरूर देखते रहना। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग कैसे no copyright videos डाउनलोड करके, मतलब आप लोग no copyright videos कहां से ले सकते हो और उनको अपने चैनल या Facebook पेज पर अपलोड कर सकते हो और उस पर आपको Copyright भी नहीं मिलेगा, मतलब no copyright videos आप लोग यूज कर सकते हो। तो ये जो पूरा प्रोसेस है वो मैं आपको अब आगे अपने मोबाइल स्क्रीन पर बताने वाला हूँ। तो चलिए यार ज़्यादा देर नहीं करते हैं और चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर।
तो दोस्तों हम लोग आ चुके हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पर और no copyright वीडियो लेने के लिए सबसे पहले आपको जाना है अपने क्रोम ब्राउज़र पर। जैसे आप लोग क्रोम ब्राउज़र पर जाओगे, यहाँ पर आपको एक वेबसाइट सर्च करना है पिक्सल्स डॉट कॉम। या आपको सर्च कर लेना है, स्पेलिंग आप लोग देख लो P E X E L S, Pexels dot com. इसी वेबसाइट से आपको जो है no copyright photos and videos मिलेंगे। इस पर आपको चले जाना है। जैसे आप लोग इस वेबसाइट पर जाओगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब हमें जैसे भी फ़ोटोज़ चाहिए या जिस तरह के भी वीडियोस चाहिए वो हमें यहाँ पर सर्च करना है। जैसे हमें यहाँ पर बिजनेस से रिलेटेड वीडियोस चाहिए तो मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ बिजनेस। इसके बाद मैं यहाँ पर सिंपली सर्च पर क्लिक कर देता हूँ। तो हमारे सामने पहले तो ये कुछ इमेजेस आ गई है जो कि बिजनेस से रिलेटेड है। अब अगर आपको वीडियो चाहिए तो वीडियोस के लिए जाना होगा आपको वीडियोस वाले सेक्शन में। वीडियोस वाले सेक्शन में आप जैसे ही जाओगे यहाँ पर जितने भी वीडियोस होगी बिजनेस से रिलेटेड वो सारी आ जाएंगी। अब आपको एक बात का ध्यान रखना है कि इन वीडियो को आप लोग डायरेक्ट डाउनलोड करके यूज़ करो, उससे पहले आप लोगों को इसका लाइसेंस को समझना होगा, किस किस चीज़ में ये हमको एग्री करता है कि Copyright नहीं देगा, वो हमें समझना बहुत ज़रूरी है। इस वेबसाइट के भी कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस है, वो अगर आप समझ लोगे तो बाद में आपको प्रॉब्लम्स नहीं आएगी। तो वो भी मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा, तो वीडियो को बिल्कुल भी आप लोग छोड़कर मत जाना यहाँ से। तो देखो अब हमारे पास वीडियोस तो आ गई बिजनेस से रिलेटेड। अब हमें जैसे भी यूज़ करनी है आपको यहाँ पर साइड में राइट साइड में फिल्टर्स वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर आपको जाना है। जैसे आप लोग फिल्टर पर जाओगे यहाँ पर आपको एक ऑल ओरिएंटेशन वाला ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आप लोग Facebook पेज पर या यूट्यूब पर वीडियो अपलोड कर रहे हो तो आप लोग जो है सिक्सटीन रेशो नाइन में वीडियो अपलोड करोगे तो उसके लिए आपको क्या करना है, हॉरिजॉन्टल वाले मोड को सिलेक्ट कर लेना है। तो मतलब जैसे मैं हॉरिजॉन्टल मोड सिलेक्ट कर लेता हूँ तो यहाँ पर जो हमारी वीडियो आएगी वो सारी लैंडस्केप में आएगी, मतलब सिक्सटीन रेशो नाइन की वीडियोस आएंगी। तो इन्हें हम लोग अपने Facebook पेज या फिर वीडियोस में यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप लोग यूट्यूब शॉर्ट्स बना रहे हो, Instagram रील्स बना रहे हो, Facebook रील्स बना रहे हो, तो उसके लिए आपको चाहिए वर्टिकल रील्स। तो वर्टिकल रील्स के लिए आपको यहाँ पर सिंपली हॉरिजॉन्टल जो हमने अभी सिलेक्ट किया था इस पर ही क्लिक करना है एंड इसको हॉरिजॉन्टल से हमें कर देना है वर्टिकल।
तो जैसे हम लोग वर्टिकल पर इसे क्लिक करेंगे, हमारे सामने देखो वर्टिकल शेप में सारी रील्स आ चुकी है। अब हमें देखो जो भी रील्स चाहिए, जो भी मतलब हमें वीडियो इसमें से अच्छा लगता है, सिंपली उस पर हमें क्लिक करना है। जैसे हम लोग क्लिक करोगे आपको सबसे ऊपर जो है फ्री डाउनलोड वाला ऑप्शन मिल जाएगा। तो सिंपली हमको फ्री डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है एंड ये जो रील है ये हमारी जो है डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। मतलब जैसे आपके नेटवर्क कनेक्टिविटी के ऊपर डिपेंड है, तो आप लोग जैसे फ्री डाउनलोड पर क्लिक करोगे ये हमारी डाउनलोड होना स्टार्ट हो गई, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो ये हमारी डाउनलोड होना स्टार्ट हो गई है और डाउनलोड होने के बाद ये हमारी सिंपली गैलरी में सेव हो जाएगी। तो कुछ इस तरह से आप लोग इसे डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो। अब बात करते हैं यार हम लोग इसके लाइसेंस की, ये कहाँ कहाँ हम इसको यूज़ कर सकते हैं, कहाँ कहाँ नहीं कर सकते। तो आपको ऊपर यहाँ पर एक लाइसेंस वाला ऑप्शन मिल रहा होगा, इस पर आपको जाना है। यहाँ पर आपको सारा कुछ बता देगा, मैं आपको बता देता हूँ कि कहाँ कहाँ ये अलाउड है, कहाँ कहाँ अलाउ नहीं है। तो आप लोग देख सकते हो all photos and videos on Pexels are free to use, मतलब आप इनको फ्री में यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर आपको कोई चार्ज पे करना नहीं पड़ेगा और इनको आप लोग अपने YouTube video, Instagram video, Facebook video में यूज़ कर सकते हो। दूसरा है एट्रीब्यूशन इज़ नॉट रिक्वायर्ड, मतलब आप इनको क्रेडिट ना भी दोगे तो भी चलेगा। मतलब और मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप लोग क्रेडिट दे दो, आपको सिर्फ एक टेक्स्ट ही तो लिखना है। आप लोग वहाँ पर लिख दो कि हमने जो वीडियोज़ है, जो भी फ़ोटो यूज़ की है वो पिक्सल से ली गई है, तो उसमें हमारा क्या जाता है। लेकिन आप अगर आप नहीं भी दोगे तो भी ये हमें Copyright नहीं देगा। उसके बाद एक और ऑप्शन मिलता है कि आप लोग इनको मॉडिफाई कर सकते हो। यहाँ से जो भी आप लोग फ़ोटोज़ वीडियोज़ ले सकते हो उनमें आप अपनी क्रिएटिविटी एडिटिंग के ज़रिए कर सकते हो, वो भी ये हमें अलाउ करता है, लेकिन कंटेंट में। अब देखो अलाउ कहाँ पर नहीं है, identifiable people may not appear in bad light, मतलब इसको आप किसी ख़राब सिचुएशन में मतलब यूज़ नहीं कर सकते, मतलब गलत यूज़ में आप नहीं ले सकते इसको। दूसरा है डोंट सेल अनअल्टर्ड कॉपीज़, मतलब इनकी जो कॉपीज़ है, जो फोटो है, जो वीडियो है, उनको आप लोग सेल नहीं कर सकते। अगर आप लोग ऐसा करते हो तो इनके रूल्स और रेगुलेशन के खिलाफ होगा। और साथ ही आप लोग कोई फिजिकल पोस्टर बना रहे हो, किसी चीज़ पे प्रिंट कर रहे हो, कोई भी फिजिकल प्रोडक्ट हो, जैसा आप लोग कहीं बैनर बना रहे हो कहीं लगाने के लिए, उसमें अगर इनके फ़ोटोज़ का यूज़ कर रहे हो तो भी ये इनकी तरफ से इलीगल है, मतलब ये आप लोग नहीं कर सकते। और ठीक इसी तरह आप लोग ब्रांड्स के ज़रिए, मतलब कोई भी ब्रांड है उसके लिए आप कोई ऐड बना रहे हो, उसमें भी आप लोग यूज़ नहीं कर सकते। तो अगर आप लोग कोई ब्रांड का ऐड बना रहे हो तो उसमें आप, या किसी भी एडवर्टाइज़, मतलब आप लोग एडवर्टाइज़ बना रहे हो तो उसमें आपको इसको यूज़ करना ही नहीं है। और फोर्थ नंबर पर भी है एक और है जिसमें आप लोग इनके फ़ोटोज़ वीडियोज़ को किसी दूसरे स्टेक फ़ोटो प्लेटफॉर्म पर शेयर नहीं कर सकते। जैसे बहुत सारे पिक्साबे है और भी कई सारे कवर्स है, ऐसे कई सारे पिक्सल्स की तरह और भी कई सारी वेबसाइट्स है जो हमको no copyright videos प्रोवाइड करती है, उन पर भी आप लोग इनको सेल नहीं कर सकते। तो कुछ इस तरह से ये हमें अलाउ करता है, क्या क्या चीज़ अलाउ नहीं करता है वो आप लोग जान गए होंगे।
तो इसका यूज़ करने से पहले आप लोग ये समझ लेना, मतलब इसका यूज़ करो तो मैंने जो जो बताया उसमें आपको यूज़ नहीं करना है। तो जैसे इस तरह से आप लोग वीडियोस भी यहाँ से ले सकते हो, वो भी मैंने आपको बता दिया कैसे आपको डाउनलोड करना है, कैसे यूज़ करना है, और इसका लाइसेंस भी बता दिया। तो अगर आप लोग भी अपने वीडियोस में नो कॉपीराइट वीडियो यूज़ करो तो आप लोग पिक्सल से आसानी से ले सकते हो। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग को मैंने जो इस वीडियो में बताया है आप लोग सब कुछ समझ गए होंगे। अब हम लोग इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। हम लोग मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।